तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो, ये 65 डेज की बाद का रिजल्ट है, ये आप देख सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको दिखाता हूँ, जो रूट है ये आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो ये रूट है, नीचे से ये आप देख सकते हो रूट निकल गया है। ये आप देख सकते हो रूट जो है वो नीचे से भी निकल गया है। ये आप देख सकते हो ये Mango की रूट है, इस तरह से निकलता है रूट। तो काफी सारे लोग कहते हैं कि Mango की Cutting नहीं होती। भाई जिस प्लांट की एयर लेयरिंग होता है उस प्लांट की Cutting भी होता है। तो ये बात जान लो, जो प्लांट एयर लेयरिंग से तैयार होता है वो प्लांट Cutting से भी तैयार होता है। तो रिजल्ट आप लोगों के सामने है। अभी फूल आने का टाइम है, इसी की वजह से। हेलो फ्रेंड्स, मैं Riju sahai और welcome करता हूं आप लोगों को मेरा चैनल Maidul's Gardening Techniques में।
फूल आ गया है।
तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ये Mango की ब्रांच है और आज मैं इसी को ग्रो करके दिखाऊंगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि Mango की Cutting ग्रो नहीं होता। तो मेरे चैनल में काफ़ी सारे वीडियो है जो मैंने Mango की Cutting ग्रो करके दिखाया है और 100% रूट के साथ दिखाया है। तो आप लोग चाहो तो देख सकते हो मेरे चैनल में जाके। और इसको भी मैं आप लोगों को बिना rooting hormone के ग्रो करके दिखाऊंगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि Mango की Cutting ग्रो नहीं होता, तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ जो प्लांट एयर लेयरिंग से तैयार होता है वो प्लांट Cutting से भी तैयार होता है। अगर हम किसी प्लांट को एयर लेयरिंग से तैयार कर सकते हैं तो उस प्लांट को हम Cutting से भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन सही टाइम और अच्छी तरह से करना होगा। Cutting को लगाने के लिए सही टाइम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर आप सही टाइम पे करोगे तो बहुत ही अच्छी तरह से आपको Cutting का रिजल्ट बहुत ही अच्छी तरह से मिलेगा। तो Mango की Cutting आप जनवरी मंथ से अगस्त तक आप लगा सकते हो, जुलाई अगस्त तक इंडिया में आप Cutting लगा सकते हो, एयर लेयरिंग कर सकते हो, ग्राफ्टिंग कर सकते हो। Mango की यही टाइम होता है। इस टाइम पे अगर Mango प्लांट पर आप कोई भी काम करो तो 100% सक्सेस हो जाएगा। तो अभी मैं आप लोगों को इसको ग्रो करके दिखाता हूँ बिना rooting hormone के। मैं इस पर कोई भी rooting hormone नहीं लगाऊंगा। और सबसे जरूरी बात, Cutting लगाने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है वो है सॉइल। ये आप देख सकते हो ये कौन सी सॉइल मैंने लिया है, इसमें कोकोपीट और सैंड और पार्लेट मिला हुआ है। कोकोपीट, सैंड और पार्लेट। और इस पे आप देख सकते हो इसमें कुछ कुछ एक्सेल भी है, ये आप देख सकते हो ये एक्सेल है। तो इसी सॉइल में Mango की Cutting अगर आप ग्रो करोगे तो 100% रिजल्ट आपको मिलेगा इसी सॉइल में, क्योंकि इस सॉइल में नमी बनी रहती है और पानी जमता नहीं है। तो इसी सॉइल में अगर आप Cutting लगाओगे तो 100% रिजल्ट आपको मिलेगा। मैं इसी सॉइल में आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ, तो वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आप लोग बहुत ही आसानी से Mango की Cutting ग्रो कर सको। तो सबसे पहले इसको यहाँ से हम ऐसे कट करके इसका जो छिलका है वो अच्छी तरह से उतार देंगे, इस तरह से।
छिलका अच्छी तरह से उतारना होगा और बहुत ही अच्छी तरह से साफ करना होगा। आप लोग ध्यान से देखिए ताकि बहुत ही आसानी से आप लोग Mango की Cutting को ग्रो कर सको। जैसे मैंने किया सेम टेक्निक से कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिलेगा। तो मैंने अच्छी तरह से इसको साफ कर लिया है, ये आप देख सकते हो। यहाँ से ही रूट बनना शुरू होता है, यहाँ से ही रूट बन, बनेगा। इसी तरह से बहुत ही अच्छी तरह से, इसी की वजह से हमें अच्छी तरह से साफ कर लेना होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस पर रूटीन हार्मोन नहीं, कोई भी रूटीन हार्मोन नहीं लगाऊंगा, सिर्फ और सिर्फ ये आप देख सकते हो ये फंगिसाइड है, ये Saaf Fungicide है, इसको ही हम लगाएंगे इस तरह से। ये फंगिसाइड है, इसमें कोई भी रूटीन हार्मोन नहीं है। फंगिसाइड मैं इसीलिए लगा रहा हूँ क्योंकि Mango का, Mango की ब्रांच पर फंगस बहुत ही जल्दी लग जाता है। तो ये आप देख सकते हो मैंने फंगिसाइड जो है बहुत ही अच्छी तरह से लगा दिया है। और अब हम जहाँ से इसकी पत्ते मैंने काटा था वहाँ पर भी लगाएंगे, इस तरह से वहाँ पर भी लगाएंगे। तो जहाँ से मैंने इसके पत्ते काटा था वहाँ पर भी मैंने लगा दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो फंगिसाइड है वो अच्छी तरह से सूख जाए। पाँच मिनट के लिए हम इसको ऐसे छोड़ देंगे। और उसके बाद यह पॉट देख सकते हो, काफ़ी छोटा पॉट है, इस पर हम जो सॉइल है वो भर लेंगे। तो ये मैंने जो सॉइल है वो भर दिया है। और अब हम इस Cutting को ऐसे लगा देंगे, ऐसे सेंटर में हम इसको ऐसे दबा देंगे इस तरह से, बस। और अब हम इस पर पानी दे देंगे। और जो पानी आप दे रहे हो उसमें भी थोड़ी सी मात्रा में फंगिसाइड मिला लेना चाहिए, यह बहुत ही अच्छा होता है। इस पानी में थोड़ी सी मात्रा में फंगिसाइड मिला हुआ है, तो इस पानी को मैं ऐसे दे दूंगा।
तो जैसे ही मैंने पानी दिया, आप देख सकते हो पानी तुरंत पानी को सोख लिया। ये आप देख सकते हो ऐसी सॉइल होना चाहिए Cutting के लिए। अगर आप Cutting लगाओगे तो ऐसी सॉइल में अगर आप Cutting लगाओ तो हंड्रेड परसेंट सक्सेस रिजल्ट आपको मिलेगा। Cutting के लिए इसी तरह का सॉइल होना चाहिए। अब हम इसके पर क्या करेंगे, पॉलीथीन से इस Cutting को ढक देंगे। ये आप देख सकते हो ये पॉलीथीन है, इस पॉलीथीन से हम Cutting को ऐसे ढक देंगे और जब पत्ता निकल जाए तो पॉलीथीन हटा देंगे। तब तक नहीं हटाएंगे जब तक पत्ता ना निकले। और अगर आप बीच में अगर आपको पानी देना है तो आप इसे हटा के पानी दे सकते हो, लेकिन इसको वापस से लगा देना होगा। पानी देके आप वापस से लगा देना होगा। पानी आपको हफ्ते में एक बार देना है क्योंकि इसमें कोकोपीट है, कोकोपीट पानी को स्टोर रखता है, ज़्यादा पानी देने की जरूरत नहीं है। हफ्ते में एक बार पानी दोगे तो बहुत ही अच्छा होगा। तो अभी हम इसको ऐसे इस तरह से छाँव में रखेंगे, धूप में नहीं, छाँव में रखेंगे, ताकि इसका जो नमी है वो बरकरार रहे और Cutting जो है बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाए। अगर हम इसको धूप में रखेंगे तो धूप की वजह से Cutting सूख सूख भी सकता है। तो इसी की वजह से हम इस Cutting को कुछ दिन के लिए छाँव में रखेंगे जब तक ब्रांच ना निकले। और जब ब्रांच निकल जाएगा तब हम इसकी अपडेट रिजल्ट आप लोगों के साथ जरूर शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए thank you.
तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ये 65 डेज की बाद का रिजल्ट है। ये आप देख सकते हो यहाँ से एक फूल निकल गया है और यहाँ से एक फूल निकल गया है और काफी सारे जो है ब्रांचेस निकल गया है। ये आप देख सकते हो ये एक ब्रांच है, ये एक ब्रांच है और ये एक ब्रांच है और ये देख सकते हो, ये आप देख सकते हो काफी सारे जो है ब्रांचेस जो है वो निकल गया है। तो फूल इसी की वजह से निकला है क्योंकि अभी फूल आने का टाइम है। अगर हम अच्छी तरह से Cutting लगाएंगे तो अभी फूल आने का टाइम है, तो इसी की वजह से फूल निकल गया है। और आप ब्रांचेस आप देख सकते हो कितनी सारी ब्रांचेस जो है वो निकल गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको दिखाता हूं, जो रूट है ये आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो ये रूट है, नीचे से ये आप देख सकते हो रूट निकल गया है। ये आप देख सकते हो रूट जो है वो नीचे से भी निकल गया है। ये आप देख सकते हो ये Mango की रूट है, इस तरह से निकलता है रूट, तो नीचे से भी रूट निकल गया है। और अभी मैं आप लोगों को इसको निकाल के दिखाता हूँ। काफी सारे लोग कहते हैं कि Mango की Cutting नहीं होती। भाई जिस प्लांट की एयर लेयरिंग होता है उस प्लांट की Cutting भी होता है। तो ये बात जान लो, जो प्लांट एयर लेयरिंग से तैयार होता है वो प्लांट Cutting से भी तैयार होता है। तो रिजल्ट आप लोगों के सामने है। अभी फूल आने का टाइम है, इसी की वजह से फूल आ गया है। काफी सारे लोग कहते हैं कि ये फेक वीडियो है। आप, आप लोग ध्यान से देखिए, अभी फूल आने का टाइम है, इसी की वजह से फूल आ रहा है। और ब्रांचेस आप देख सकते हो कितनी सारे ब्रांचेस निकल गया है, ये आप देख सकते हो कितनी सारी ब्रांचेस निकल गया है। और कुछ दिन में ये जो ब्रांचेस है यहाँ से मुझे ये लगता है कि यहाँ से भी फूल निकल जाएगा, क्योंकि ये Mango की खासियत है। तो इस तरह का अगर ब्रांच निकलता है ऐसे छोटे पत्ते का तो यहाँ से फूल बनता है, तो कुछ दिन में यहाँ से भी फूल बन जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। अगर फूल बन जाएगा तो वो वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। तो अभी मैं आप लोगों को इसको निकाल के दिखाता हूँ रूट जो है इसका किस तरह से ग्रो हुआ है। तो आप नीचे तो आप देख सकते हो, नीचे आप देख सकते हो कितनी अच्छी रूट निकल गया है नीचे से, ये आप देख सकते हो नीचे से रूट निकल गया है। तो अभी मैं आप लोगों को निकाल के इसको दिखाता हूँ, बहुत ही धीरे से मुझे निकालना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स अभी मैं इसको निकाल के आप लोगों को दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो इसका रूट आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से रूट इसका निकल गया है, चारों तरफ से रूट निकल गया है, ये आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो चारों तरफ से जो रूट है वो निकल गया है। तो कितनी अच्छी तरह से रूट इसका निकल गया है। तो इसी तरह से अगर आप Cutting लगाओगे सही टाइम पे, Mango की Cutting लगाओ लगाओगे तो इस तरह का रिजल्ट आपको आपको मिलेगा। काफी सारे लोग कहते हैं Mango की Cutting ग्रो नहीं होता, मैं फिर भी कहता हूं जो प्लांट एयर लेयरिंग से तैयार होता है उस वो Cutting से भी तैयार होता है। जो प्लांट एयर लेयरिंग से रूट निकलता है वो प्लांट Cutting से भी रूट निकलता है, लेकिन सही तरह से करना पड़ेगा, सही टाइम में करना पड़ेगा। यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है Cutting के लिए, सही टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आपको Cutting से प्लांट ग्रो करना है तो। सभी प्लांट की अलग अलग टाइम होता है Cutting को ग्रो करने का। Mango की Cutting तब आप कर सकते हो जब Mango की फूल निकलने का समय आता है, उसी वक्त Mango की आपको Cutting करना हो। अगर Cutting से ग्रो करना चाहो तो Cutting लगा सकते हो, ग्राफ्टिंग करना चाहो तो ग्राफ्टिंग कर सकते हो, एयर लेयरिंग करना चाहो तो एयर लेयरिंग कर सकते हो, वही टाइम पे वो सक्सेस होगा। अगर आप किसी और मंथ में करोगे तो कभी सक्सेस नहीं होगा। तो ये आप देख सकते हो, ये रूट है, ये आप देख सकते हो। अभी मैं इसको लगाऊंगा और कितनी सारे ब्रांचेस निकल गया है, ये आप देख सकते हो। ये देखो कितनी सारे ब्रांचेस जो है वो निकल गया है। तो अभी मैं इसको लगाऊंगा, लगा के आप लोगों को दिखाता हूं। तो इसको कैसे लगाते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए, अगर हम पहली बार किसी प्लांट को लगा रहे हैं तो उस मिट्टी में जरा सा भी खाद नहीं होना चाहिए। ये आप देख सकते हो, ये सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल Gardening सॉइल है, इसमें जरा सा भी खाद नहीं है। अगर हम इस पे खाद देंगे तो ये Cutting कभी ग्रो नहीं करेगा, इसका जो रूट है वो सड़ जाएगा। जब ये अच्छी तरह से ग्रो हो जाएगा, छह महीने बाद या फिर एक साल बाद हम इस, इस पे खाद देंगे। अभी खाद देने की कोई जरूरत नहीं है। अभी सिर्फ मैं इसको लगाऊंगा और लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ। सबसे पहले इसकी थोड़ी सी मिट्टी मैं निकाल लूंगा इस तरह से, और उसके बाद इसको यहाँ पर ऐसे रखूंगा। ये आप देख सकते हो, इसको मैंने यहाँ पर ऐसे रख दिया है। और अभी जो मिट्टी है वो मैं थोड़ी थोड़ी इसमें भर दूंगा।
इस तरह से, इस तरह से। अभी एक और इम्पोर्टेंट काम हमें करना होगा। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यह है Saaf Fungicide. अगर आपके पास Saaf Fungicide नहीं है तो आप कोई भी फंगिसाइड ले सकते हो। पहली बार अगर आप प्लांट को लगा रहे हो तो उसमें फंगिसाइड देना बहुत जरूरी होता है ताकि जो नया रूट है वो सड़ ना जाए। तो अब, अब हम इस, इस पानी को यहाँ पर देंगे, इसमें फंगिसाइड मिला हुआ है। इससे क्या होगा, हमारे जो Cutting की नया रूट है वो सड़ेगा नहीं, वो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करेगा। यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अब मैं इसको ही यहाँ पे दे दूंगा, इस पानी को। तो ये पानी मैंने दे दिया है जिसमें फंगिसाइड मिला हुआ है। अब हम इस Cutting को ऐसे ही छांव में रख देंगे और ये जो फूल निकला है इस फूल को हमें काटना पड़ेगा। इस फूल को हम काट देंगे तभी हमारी जो ब्रांचेस है वो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो होगा। मुझे लगता है ये यहाँ से भी ये भी बाद में फूल ही बन जाएगा। अगर फूल बन जाएगा तो मैं इसे भी काट दूंगा। अगर हम फूल को रहने देंगे तो Cutting ग्रो नहीं होगा, क्योंकि Cutting का जो पूरा एनर्जी है वो फूल ले, ले लेगा। तो इसी की वजह से हमें जो फूल है उसे काटना पड़ेगा, वो मैं बाद में काट दूंगा। आप मेरा सॉइल देख सकते हो, जैसे ही मैंने पानी दिया तो तुरंत पानी नीचे से निकल गया। तो ऐसी सॉइल होना चाहिए। पहली बार अगर आप Cutting लगाओगे तो Cutting जब जिस सॉइल में लगा रहे हो उसमें कोई भी खाद नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल Gardening सॉइल में लगाओ। उसमें आप थोड़ी सी मात्रा में सैंड मिला सकते हो ताकि ड्रेनिंग सिस्टम जो है वो अच्छा रहे। तो फ्रेंड्स रिजल्ट आप लोगों के सामने है। अगर आप चाहो तो इसी टेक्निक से Mango की Cutting कर सकते हो। मैंने इस पर कोई भी रूटिंग हार्मोन नहीं लगाया है, सिर्फ और सिर्फ नीचे फंगिसाइड मैंने लगाया था, क्योंकि Mango प्लांट पर बहुत ही जल्दी फंगस लग जाता है, इसी की वजह से मैंने फंगिसाइड लगाया था। तो रिजल्ट आप लोगों के सामने है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।